भारतीय राजव्यवस्था, इससे संबंधित अवधारणात्मक जो शब्दावलियां हैं उनमें अंतर, जो बेसिक समझ है उस पर वीडियोस, सात आठ वीडियोस में हमने आपको बता दिया है सब कुछ। अभी हम मेन स्ट्रीम में आएंगे, यहाँ से जो वीडियोस आपको मिलेंगी, अभी पॉलिटी का सेगमेंट होगा, उसके बाद एनवायरनमेंट का, एक एक करके सब ख़त्म करेंगे। यहाँ से सिक्सटी परसेंट आपका पार्ट कवर होगा मेंस का, मुख्य परीक्षा का, और प्रीलिम्स का तो होगा ही होगा। सारे फैक्ट्स आपको मिलेंगे, न सिर्फ UPSC, UPPCS के लिए, अपितु जितने भी स्टेट पीएससीज के एग्ज़ाम आप देते हैं या अन्य जो परीक्षाएं देते हैं। तो आज से रात आठ बजे डेली और सुबह करंट अफेयर्स का जो वीडियो आता है परीक्षा खबरी, ये दोनों देखें। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है Jai Ho Study Telegram group का, उससे अवश्य ज्वाइन कर लें नोटिफिकेशन वीडियोस पाने के लिए और भी कार्यक्रमों के बारे में जानने के लिए। इसके अलावा जो हमारा चैनल है इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि नोटिफिकेशन कम से कम वीडियोस के आपको आते रहें। फ़िलहाल टाइम इसका आठ बजे डेली का है, आप लोग अवश्य आठ बजे अपने समय से आ जाया करें। अगर बाद में भी देखना चाहते हैं तो आराम से देख लेंगे। ये क्लासेस लाइव भी होंगी बाद में, जैसे जैसे सहूलियत समय की मिलती जाएगी ये क्लासेस लाइव भी आएंगी। तो आपके जो प्रॉब्लम्स होंगे, जो डाउट्स होंगे, वो भी हम लेते रहेंगे। अभी भी कोई है तो कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं। तो आज हम तीन टॉपिक कवर करेंगे भारतीय राजव्यवस्था के अंतर्गत: ब्रिटिश शासन में संवैधानिक विकास, भारतीय संविधान का निर्माण और भारतीय संविधान की विशेषताएं। संवैधानिक विकास की बात हम क्यों करते हैं? हम भारतीय संविधान पढ़ने जा रहे हैं तो ये आपके सिलेबस में भी है, तो मुख्य परीक्षा के सिलेबस में भी ये चीज़ लिखी हुई है और प्रीलिम्स में तो पूछता ही पूछता है। दरअसल भारत भारतीय संविधान को पढ़ने के पहले भारतीय संविधान का विकास कैसे हुआ, कैसे संविधान तक हम पहुंचे, उस सीढ़ी को हमको जानना बहुत आवश्यक है। क्यों? क्योंकि जिन बातों के लिए हमने लड़ाई लड़ी, जो जो सुधार की मांगे हमने की, उन सुधारों के जो वास्तविक स्वरूप है हमको हमारे संविधान में जाकर मिले। ठीक, धीरे धीरे पहली डिमांड उन्होंने पूरी की और हिम्मत आई और अच्छा लगा, हाँ जब एक मांग पूरी हो सकती है तो अगली मांग भी पूरी हो सकती है। इस तरह से धीरे धीरे डिमांड बढ़ी और इस डिमांड को हमने फिर स्वराज और फिर स्वतंत्रता तक ला खड़ा किया। हमारा संविधान, भारतीयों का संविधान भारतीयों के लिए बने, भारतीयों के द्वारा बने, इस मांग तक हम कैसे पहुंचे, इसी की कहानी है। ब्रिटिश शासन में संवैधानिक विकास को हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं। एक तब जब यहां पर शासन था ईस्ट इंडिया कंपनी का, तब ब्रिटिश संसद के द्वारा चार्टर एक्ट पारित किए जाते थे, चार्टर अधिनियम पारित किए जाते थे। उसमें अमूमन 20-20 वर्षों के लिए जो कंपनी का अधिकार था वो बढ़ाया जाता था कि चलो 20 साल के लिए ये अधिकार आपको हम दे दिए जा दे दे दे, दे रहे हैं। कुछ सुधार करने होते थे उसमें सुधार कर दिया जाता था, चार्टर में साफ साफ दिया रहता था ये ये अधिकार होंगे आपके, इतने समय के लिए होंगे। लेकिन अठारह में जो चार्टर एक्ट आया उसमें समयावधि बढ़ाई नहीं गई। अचानक उम्मीद थी ईस्ट इंडिया कंपनी के घूसखोर, भ्रष्टाचार और शोषण से डूबी जो यहाँ पे सत्ता थी, उसको उम्मीद थी 20 वर्ष का और हमको मिलेगा ज़रूर, लेकिन वो मिला नहीं। उसके पीछे कई कारण थे, उन कारणों को समझना बहुत आवश्यक है। पहला कारण कि ब्रिटिश जो हुकूमत थी, जो सरकार थी, उसको कोई लाभ नहीं हो रहा था वास्तव में, और लाभ न मिलने के कई कारण थे। पहली बात तो जो ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिकारी थे वो भ्रष्टाचार में डूबे हुए थे। इसके अलावा धीरे धीरे वो यहाँ से धन लूट करके बाहर सुरक्षित स्थानों पर जमा कर रहे थे, वहाँ पर बसना शुरू कर दिया था उन्होंने। कई ने तो भारत में ही अपना अपनी बसावट कर ली थी। तो इस तरह से सरकार को, ब्रिटिश हुकूमत को कोई वास्तविक लाभ हो नहीं रहा था। औद्योगिक क्रांति का समय था, ऐसे में एक बड़े बाजार की जरूरत थी, तो सरकार को जरूरत थी कि यहाँ पर सीधा नियंत्रण रखे, तो सरकार की भी जरूरत उससे पूरी होती। लोगों की डिमांड थी, जो बुद्धिजीवी वर्ग था उसने कहा कि यहाँ पर जो जनता है बहुत निराश है, बहुत नाराज है, वो कभी भी ये आंदोलन कर सकते हैं, क्रांति कर सकते हैं और युद्ध में भी तब्दील हो सकता है ये मामला। शोषण का इतना उन्होंने इतनी बानगी देखी थी। और वास्तव में यहाँ पे हर वर्ग, चाहे वो किसान कृषक वर्ग हो, जो भूमि सुधार कानून आए तमाम, उससे उनका काफ़ी शोषण हुआ था। इसके अलावा नील की खेती करने वाले वो तो परेशान थे ही। इसके अलावा जो यहाँ पे व्यापारी वर्ग था वो पूरी तरह से आ, उसकी स्थिति डामाडोल थी। ब्रिटिश सरकार पर यह दबाव था कि अन्य जो कंपनियाँ हैं उनको भी मौका मिले भारत को लूटने का। यहाँ पर सैनिक से लेकर के, व्यापारी से लेकर, किसान से लेकर के, सूर्यास्त कानून से जो जमींदार थे, जिनसे ज़मीनें छीन ली गई थी, वो भी परेशान थे। धार्मिक जो सुधार हुए थे यहाँ के लोगों को नहीं पसंद थे, जो वहाँ के लोगों ने किए थे। धर्म परिवर्तन जिस तरीके से हो रहा था यहाँ पे, वो भी यहाँ के लोगों ने लगा कि ये हमारे अस्तित्व को संकट में ला देंगे, तो वो भी असंतोष था हिंदुओं में विशेषकर।
कई रियासतों से हड़प नीति के द्वारा उनके राज्य को हड़प लिया गया था, उनमें भी असंतोष था। तो ये असंतोष चरम सीमा पे सैनिकों के साथ भेदभाव किया जाता था, यूरोपीय सैनिकों को ज़्यादा उच्च दृष्टि से देखा जाता था, उनके लिए अलग सुविधाएँ थीं, भारतीय सैनिकों के लिए दोयम दर्जे की सुविधाएँ थीं। ठीक, यहाँ तक कि बाद में ऐसा भी नियम बना दिया गया कि यहाँ के जो कर्मचारी हैं उनको विश्व में कहीं भी भेजा जा सकता है। पहले तो ये था, पहले ही उनकी ड्यूटी जो है घर से, जो उनका निवास स्थान था उससे बहुत दूर भेजा जाता था उनको। बाद में ये भी आ गया कि अब इनको भारत के ही बाहर भेजा जा सकता है, तो उससे और ज़्यादा असंतोष व्याप्त था। तो हर जगह असंतोष ही असंतोष था। इस असंतोष को सरकार ने भांपा वहाँ की, और फिर अठारह सौ तिरपन के बाद इनको दिया नहीं। लेकिन असंतोष इतना व्याप्त हो चुका था कि उसको न तो ग्रैब कर पाया वहाँ का जो, वहाँ की जो हुकूमत थी, न उसको समाप्त कर पाई, न कुछ सोच पाई, और अठारह सौ सत्तावन की एक क्रांति हो जाती है, जिसको भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम की श्रेणी में रखा जाता है। इसके बाद ब्रिटिश हुकूमत होश में आती है, उनको लगता है नहीं, इस तरह से शोषण नहीं चलेगा, हमें कुछ अधिकार, कुछ सुधार करते रहने होंगे। इसके लिए कि लोग आक्रोशित होकर के ये पूरी तरह से क्रांति में न तब्दील हो जाए, इसके लिए या तो फूट डालो राज करो, ये नीति अपनाओ। पहली, पहला तो ये था, पैरेलल इसके एक ऐसी संस्था खड़ी कर दो जो यहाँ के लोगों के आक्रोश को समझे, उसे रोक कर रखे, एक तरह से सेफ्टी वाल्व का काम करे, वो हमसे अनुनय करे और फिर हम उनकी डिमांड्स को धीरे-धीरे अल्प मात्रा में पूरी कर दें। एक प्रकार से सांत्वना पुरस्कार देते रहें ताकि हमारी सरकार भी चलती रहे, यहाँ के लोग क्रांति भी न करें, असंतुष्ट भी न रहें। तो इसलिए उन्होंने फिर कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में की, डफरिन ने। उसके बाद अठारह सौ तिरपन जैसा हमने बताया, फिर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है अठारह सौ अट्ठावन में, फिर शासन अधिनियम आने लगता है। शासन अधिनियम क्यों? क्योंकि अब ईस्ट इंडिया कंपनी के स्थान पे अब सीधे संसद यहाँ पर शासन करने लगती है। तो अब अठारह सौ अट्ठावन से शासन अधिनियम आना शुरू हो जाता है। बाकी जो इसके अंदर की चीज़ें हैं वो आपके आधुनिक भारत के इतिहास में चली जाती हैं, तो हम इतिहास में उन सब चीज़ों का अध्ययन करेंगे। अभी हम आपको भूमिका केवल बता रहे हैं क्योंकि हमको संविधान अपना पढ़ना है, तो इसकी भूमिका जरूर हमें पता रहनी चाहिए। तो आइए देखते हैं ब्रिटिश शासन में संवैधानिक विकास में जो महत्वपूर्ण एक्ट आया, रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर, जिसको शुरुआत माना जाता है।
नियंत्रण का। फिर पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी आता है, फिर चार्टर एक्ट सत्रह सौ तिरानवे आता है, फिर चार्टर अधिनियम 1813 आता है, फिर चार्टर अधिनियम 1833 आता है, चार्टर अधिनियम अठारह सौ तिरपन आता है। और इसके बाद जो है, चूँकि यहाँ से फिर अलग कहानी शुरू हो जाती है जैसा मैंने बताया, तो अठारह सौ अट्ठावन का भारत शासन अधिनियम आता है, बहुत महत्वपूर्ण था। फिर भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ, फिर भारतीय परिषद अधिनियम, चूंकि भारतीय परिषद का यहाँ पे गठन हो जाता है तो भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे, भारत परिषद अधिनियम 1909, भारत शासन अधिनियम 1919 और भारत शासन अधिनियम 1935 ये आते हैं और इनके बारे में हम एक एक करके देखेंगे। सबसे पहले तो भारत में संविधान का विकास अठारह सौ सत्तावन तक ईस्ट इंडिया कंपनी के अधीन और उसके पश्चात ब्रिटिश क्राउन के अधीन हुआ। ईस्ट इंडिया कंपनी का संचालन दो समितियों द्वारा किया जाता था, पहला स्वामी मंडल और संचालक मंडल, कोर्ट ऑफ प्रॉपर्टीज प्रोप्राइटर्स और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स। ठीक, तो स्वामी मंडल या कोर्ट ऑफ प्रोप्राइटर्स जो होते थे, कंपनी के सभी साझीदार जो होते थे, जिनका उसमें शेयर होता था, इसके सदस्य होते थे, जिन्हें सभी नियम कानून और अध्यादेश बनाने का अधिकार था, और इन्हें यह भी अधिकार था कि यदि कोई नियम संचालक मंडल या कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स बना रहा है तो ये उसे रद्द भी कर सकते थे। संचालक अर्थात पूरे एक प्रकार से जो सबसे ज़्यादा अधिकार संपन्न था, इसमें जो मंडल था वो कोर्ट ऑफ प्रोप्राइटर्स का था। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स का काम क्या था? संचालक मंडल में 24 सदस्य होते थे जो स्वामी मंडल या कोर्ट ऑफ प्रोप्राइटर्स से ही होते थे और स्वामी मंडल द्वारा ही चुने भी जाते थे। संचालक मंडल का कार्य स्वामी मंडल द्वारा बनाए गए नियमों का पालन करवाना था। एक प्रकार से संचालक मंडल कार्यपालिका की तरह कार्य कर रही थी, स्वामी मंडल विधायिका तरह की तरह कार्य कर रही थी। इसी का जो व्यापक स्वरूप आप देखते हैं संसद में, जो विधायिका है, सांसद हैं और जो मंत्री हैं अर्थात जो कार्यपालिका है, इनमें तो ये व्यापक रूप में आप देखते हैं, यहाँ पर सूक्ष्म रूप से दिखाई पड़ता था। तो भारतीय संविधान की बात करें तो इसका ढांचा विकसित होने में मूल रूप से अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के बाद ब्रिटिश क्राउन द्वारा किए गए संवैधानिक परिवर्तन महत्वपूर्ण हैं, लेकिन हमें पढ़ने 1773 से ही रेगुलेटिंग एक्ट से पढ़ने हैं, यहीं से सारे प्रश्न आते हैं। तो एक एक करके देखते हैं। रेगुलेटिंग एक्ट 1773 में क्या-क्या बातें थीं। मद्रास और बंबई प्रेसिडेंसियों को बंगाल प्रेसिडेंसी के गवर्नर जनरल के अधीन कर दिया गया। किसमें? रेगुलेटिंग एक्ट में। कलकत्ता के फोर्ट विलियम में एक सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई जिसका अधिकार क्षेत्र बंगाल, बिहार तथा उड़ीसा तक था। एक बार आया है स्टेटमेंट जिसका अधिकार क्षेत्र संपूर्ण भारत था, वो गलत हो गया था। इसीलिए इस नियम का मूल उद्देश्य कंपनी की गतिविधियों को ब्रिटिश क्राउन की निगरानी में लाना था, क्योंकि वे बहुत ज्यादा स्वेच्छाचारी हो गए थे।
और यही वो एक्ट था जिसमें बंगाल का गवर्नर, चूँकि अब तीनों प्रेसिडेंसियों के को इसके अंतर्गत ला दिया गया, तो अब वो एक गवर्नर जनरल कहलाने लगा। बंगाल का जो गवर्नर था वो गवर्नर जनरल कहलाने लगा। इस तरह से भारत में प्रथम गवर्नर जनरल कौन बना? वारेन हेस्टिंग्स। कौन बना? वारेन हेस्टिंग्स, क्योंकि वो बंगाल का तत्कालीन गवर्नर था और ये एक्ट आते ही वो गवर्नर जनरल कहलाने लगा। दो प्रश्न आते हैं, कंफ्यूज मत होइएगा। एक आता है भारत में प्रथम गवर्नर जनरल, तो वो था वारेन हेस्टिंग्स। एक पूछता है भारत का प्रथम गवर्नर जनरल, मतलब संपूर्ण भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था, तो वो 1833 के चार्टर के द्वारा लॉर्ड विलियम बेंटिंक को बनाया गया था। जो चार्टर आया था 1833 में, उसमें जो बंगाल का गवर्नर जनरल था वो पूरे भारत का गवर्नर जनरल हो जाता है। और इस तरह से लॉर्ड विलियम बेंटिंक भारत के, संपूर्ण भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कहलाते हैं। तो भारत में प्रथम governor general Warren Hastings, Bharat का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? वो लॉर्ड विलियम बेंटिंक थे। ठीक, तो ये महत्वपूर्ण बातें थी इसकी। फिर आता है पिट्स इंडिया एक्ट। यहाँ से जो महत्वपूर्ण आपके फैक्ट्स बनते हैं वो पहला तो यह है कि इससे बोर्ड ऑफ कंट्रोल की एक स्थापना की गई, एक नए संस्था की स्थापना, बोर्ड ऑफ कंट्रोल या नियंत्रण मंडल की स्थापना की गई, सीधे पूछता है। दूसरा, अभी आपने पढ़ा था कि संचालक मंडल और स्वामी मंडल थे, जिसमें स्वामी मंडल संचालक मंडल के फैसलों को पलटने का अधिकार रखता था। ठीक, तो यहाँ पर क्या हुआ, संचालक मंडल को नियंत्रण मंडल के अंतर्गत पूरी तरह से ले दिया गया, अर्थात यहाँ से बोर्ड ऑफ कंट्रोल का महत्व बढ़ जाता है। संचालक मंडल नियंत्रण मंडल की सभी आज्ञाएँ मानने के लिए बाध्य था। वहीं स्वामी मंडल के जो संचालक मंडल के फैसले उलटने का जो अधिकार दिया गया था उसको खत्म कर दिया गया। तो जो बोर्ड ऑफ प्रोप्राइटर्स था वो अब संचालक मंडल के फैसलों को उलट नहीं सकते थे। फिर चार्टर एक्ट सत्रह सौ तिरानवे आता है। यहाँ पे बोर्ड ऑफ कंट्रोल के सदस्यों और स्टाफ को भारतीय राजस्व से वेतन देना प्रारंभ किया गया, जो 1919 तक जारी रहा। चार्टर अधिनियम 1813, यहाँ पे इस चार्टर से कंपनी के अधिकार पत्र को 20 वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया। कंपनी के व्यापारिक अधिकार को समाप्त कर दिया गया। हालाँकि चाय, चीनी और सिल्क के व्यापार पर कंपनी का अधिकार एकाधिकार बना रहा। दो बातें और ध्यान देने की हैं। अभी आपने पढ़ा पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी, एक बात पूछता है कि किस एक्ट से दोहरे प्रशासन का प्रारंभ हुआ था, तो ये पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी था। दोहरा प्रशासन मतलब यहाँ पे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर व्यापारिक मामलों के लिए और बोर्ड ऑफ कंट्रोलर राजनीतिक मामलों के लिए सर्वोच्च ये संस्थाएँ हो गई, ध्यान रखिएगा ये चीज। और 1813 के अधिनियम से एक सवाल जो कई बार पूछा जा रहा है कई वर्षों से, वो यह कि किस अधिनियम से या किस चार्टर एक्ट से भारतीय शिक्षा में, भारत में शिक्षा के लिए एक लाख रुपए व्यय करने की बात की गई थी, तो वो चार्टर एक्ट 1813 ही था। ठीक है, इसी के बाद जो है आंग्ल और प्राच्य विवाद उत्पन्न होते हैं कि भारत में शिक्षा का माध्यम क्या क्या हो, भारत में शिक्षा कैसे दी जाए, यहीं से यह बहस प्रारंभ होती है। एक बात और 1813 वाले में जोड़ लीजिएगा, इसीलिए मैं कहता हूँ थोड़ा पेन पेपर लेकर बैठिएगा ताकि जो चीज़ें आपके, अ, पीडीएफ में ना हो वो भी आप नोट करें। 1813 के पहले जो ईसाई मिशनरी थी, ईसाई मिशनरियों को भारत में आने की अनुमति नहीं थी, लेकिन इस अधिनियम के बाद 1813 ईस्वी का जो अधिनियम था, इसके बाद ईसाई मिशनरियों को अनुमति दे दी गई भारत आने की। तो यहाँ से कहानी शुरू हो जाती है, अ, कन्वर-, अ, कन्वर्जेंट की, मतलब कन्वर्शन की। यहाँ पे कन्वर्ट होना लोग शुरू हो जाते हैं और फिर जो हिंदू समुदाय है वो यहीं से कुपित होना स्टार्ट हो जाता है, जो अठारह सौ तिरपन तक उस अपने, अ, कह सकते हैं कि जो सबसे चरम रूप है उस रूप में पहुंचता है। फिर बाद में दयानंद सरस्वती का उद्भव होता है, विवेकानंद आते हैं और वो सुधार कार्य इस दिशा में करते हैं कि जो लोग छोड़कर जा रहे हैं, धर्म परिवर्तन कर रहे हैं, क्या कारण है, क्यों उनमें असंतोष है, क्यों उनको इस तरह से बरगला लिया जा रहा है। तो चार्टर एक्ट 1833 फिर आया। चार्टर एक्ट 1833 में अब ईस्ट इंडिया कंपनी के सभी व्यापारिक अधिकार समाप्त कर दिए गए। आपने देखा कि 31 में क्या किया गया था, कंपनी के व्यापारिक एकाधिकार को तो समाप्त कर दिया था, लेकिन चाय, चीनी और सिल्क के व्यापार पर कंपनी का एकाधिकार बना रहा था। लेकिन 1833 में चाय, चीनी, सिल्क का भी खत्म कर दिया, पूरी तरह से एकाधिकार समाप्त कर दिया, अर्थात अन्य कंपनियों को भी भारत में आकर व्यापार करने का अधिकार मिल गया। ठीक, वो तो 1813 में मिल गया था, लेकिन अब चाय, चीनी, सिल्क पे भी कोई कंपनी आकर के व्यापार कर सकती थी, सीधी सी बात थी। तो जब व्यापारिक एकाधिकार समाप्त कर दिए गए तो अब वह भारत में सिर्फ प्रशासन के प्रति उत्तरदायी रह गई थी, अर्थात प्रशासन का काम हाँ भले उसके हाथ में रह गया था।
ऐसा नहीं है कि व्यापार ही बंद कर दिया ईस्ट इंडिया कंपनी ने, एकाधिकार समाप्त हुआ था। ध्यान रखिएगा, एकाधिकार मतलब सिर्फ उसी को अधिकार था अभी तक व्यापार करने का 1813 तक, लेकिन एकाधिकार समाप्त हुआ मैक्सिमम में, केवल तीन को छोड़ करके। चार्टर एक्ट 1833 ने पूरी तरह से समाप्त कर दिया एकाधिकार को। इन दोनों टर्म्स को याद रखिएगा, अगर पूछेगा कि किस अधिनियम के द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापार पर एकाधिकार को पूर्णतः समाप्त किया गया, तो उसका आंसर होगा चार्टर एक्ट 1833। लेकिन पूछेगा कि पहली बार किस अधिनियम के द्वारा कंपनी के एकाधिकार को, व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त किया गया, तो वो था चार्टर एक्ट 1813। ठीक, तो भाषा देखेंगे आप विकल्प की और जो प्रश्न है तभी आप सही उत्तर दे पाएंगे। ठीक, तो फैक्ट के साथ थोड़ा सा आपको लॉजिक भी, अपनी समझ को भी आगे बढ़ाते जाना है। तो अब चार्टर अधिनियम 1833 फिर से पढ़ेंगे। अब ईस्ट इंडिया कंपनी के सभी व्यापारिक अधिकार समाप्त कर दिए गए और अब वह भारत में सिर्फ प्रशासन के प्रति उत्तरदायी रह गई थी। अब यूरोपीय लोग भारत में संपत्ति अर्जित कर सकते थे, कोई भी व्यक्ति, कोई भी व्यापारी, व्यक्तिगत हो या फिर फर्म हो, क्योंकि उस पर लगी रोक हटा ली गई थी। बंगाल के गवर्नर जनरल को अब भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया। इस तरह से लॉर्ड विलियम बेंटिंक भारत के प्रथम गवर्नर जनरल बनते हैं। भारतीय विधि आयोग की स्थापना की गई 1834 में। किसकी अध्यक्षता में? लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में प्रथम विधि आयोग का गठन किया गया इसी अधिनियम के माध्यम से। विधि आयोग ने कई रिपोर्ट पेश की, जिसमें से मैकाले का पेनल कोड बहुत प्रसिद्ध है। अठारह में आईपीसी आता है इसी से। मद्रास तथा बंबई में गवर्नरों की कानून बनाने की शक्ति को घटा दिया गया और उनके द्वारा किसी कानून को रद्द करने के अधिकार को समाप्त कर दिया गया। ध्यान रखिएगा ये चीज। दास प्रथा के उन्मूलन की बात या दास प्रथा को विधि विरुद्ध घोषित करने की बात भी इसी अधिनियम में थी। बाद में हालांकि अठारह में उसका उन्मूलन किया जा सका, त्वरित रूप से नहीं हो पाया था, यह बात अलग है। इसके अलावा इसी अधिनियम में एक धारा थी, धारा सत्तासी, ध्यान रखिएगा मुख्य परीक्षा में लिखेंगे तो बहुत नंबर मिलेंगे। धारा सत्तासी इस अधिनियम के अंतर्गत एक धारा थी जिसमें कंपनी के अधीन पद धारण करने के लिए किसी व्यक्ति को जन्म स्थान, मूल वंश, रंग, धर्म आदि के आधार पर अयोग्य ठहराने पर प्रतिबंध कर दिया गया था। अर्थात इनके आधार पर किसी को अयोग्य नहीं ठहराया जा सकता था।
भारतीय कानूनों का वर्गीकरण किसमें किया गया? तो इसी में किया गया, ध्यान रखिएगा ये चीज। तो ये सब चीजें 1833 के अधिनियम में थी। फिर अठारह सौ तिरपन का चार्टर आता है। कंपनी को भारतीय प्रदेशों को जब तक संसद चाहे तब तक के लिए अपने अधीन रखने की अनुमति दी गई। यहाँ पर समयावधि जो 20 वर्ष दिया जाता था वो 20 वर्ष दिया नहीं गया, ध्यान रखिएगा, यहाँ पे समयावधि का उल्लेख नहीं किया गया। यहाँ से लोगों को समझ में आ गया कि अब संसद कभी भी शासन का नियंत्रण अपने हाथ में ले सकती है। गवर्नर जनरल को बंगाल के शासन से मुक्त करते हुए वहां के शासन के लिए एक लेफ्टिनेंट गवर्नर की नियुक्ति की गई। गवर्नर जनरल की विधायी एवं कार्यपालिकी शक्तियों को पृथक कर दिया गया। अतः गवर्नर जनरल की परिषद से अलग एक विधान परिषद की स्थापना हुई, किसमें? अठारह सौ तिरपन के अधिनियम के द्वारा। कंपनी के कर्मचारियों की नियुक्ति के लिए प्रतियोगी परीक्षा की व्यवस्था की गई। निदेशक मंडल में सदस्यों की संख्या 24 से कम करके 18 कर दी गई तथा इसमें 6 सदस्यों को नियुक्त करने का अधिकार ब्रिटिश क्राउन को दिया गया। निदेशक मंडल, अब देखिए ब्रिटिश क्राउन अपने हाथ में धीरे-धीरे शासन को अब लेना शुरू कर रहा है। निदेशक मंडल के सदस्यों के लिए योग्यता निर्धारित की गई। विधि आयोग जो कि समाप्त हो चुका था, पहला विधि आयोग, इसके स्थान पर इंग्लिश लॉ कमीशन की नियुक्ति गई। इसी कमीशन ने भारतीय दंड संहिता, दीवानी तथा फौजदारी प्रक्रियाओं के संकलन को अंतिम रूप जाकर दिया था, जो 1833 के बाद से शुरू हुई थी, 1834 से वो धीरे-धीरे अठारह सौ तिरपन तक आई और फिर बाद में जाकर अठारह सौ बासठ में ये अधिनियम का रूप ले पाई। इसके बाद अठारह सौ सत्तावन की महान क्रांति होती है और अब क्या होता है, अठारह सौ अट्ठावन का भारत शासन अधिनियम आता है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति ने कंपनी शासन की, जो कंपनी यहाँ पर शासन कर रही थी अब तक, अठारह सौ तिरपन में मैंने बताया कि इनकी समयावधि बढ़ाई नहीं गई क्योंकि पहले से ही संसद इनसे रुष्ट थी, उस तक बहुत सारी बातें पहुंच चुकी थी। तो कंपनी शासन के असंतोषजनक नीतियां थी उसको उजागर कर दिया अठारह सौ सत्तावन की क्रांति ने, जिससे ब्रिटिश का संसद को कंपनी को पद से हटाने का मौका भी मिल गया। और इस अधिनियम द्वारा जो प्रावधान किए गए, क्या-क्या प्रावधान किए गए कि भारतीय जो प्रशासन था ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों से लेकर के सीधे ब्रिटिश क्राउन के अधीन कर दिया गया। अब भारत का शासन ब्रिटिश साम्राज्ञी की ओर से भारत राज्य सचिव को चलाना था, जिसकी सहायता के लिए 15 सदस्यीय भारत परिषद का गठन किया गया। तो इस तरह से भारत राज्य सचिव और भारत 15 सदस्यीय भारत परिषद का गठन यहाँ पर हुआ। अब भारत में शासन से संबंधित सभी कानूनों और कार्रवाइयों पर भारत सचिव की स्वीकृति अनिवार्य कर दी गई। अब गवर्नर जनरल क्राउन का प्रतिनिधि हो गया तथा उसे वायसराय की उपाधि मिली। तो यहाँ से जो भारत का गवर्नर जनरल था वो जब ईस्ट इंडिया कंपनी की तरह से, उसके अधिकारी की तरह से कार्य करता था तो उसे गवर्नर जनरल कहा जाता था या वायसराय गवर्नर जनरल कहा जाता था। लेकिन जब वो क्राउन की तरह से कार्य करता था, क्राउन के तरफ से जब कार्य करता था, तब वो वायसराय कहा जाता था। तो अब गवर्नर जनरल को ही वायसराय भी कहा जाने लगा। इस तरह से भारत का पहला वायसराय कौन बनता है? आप लोग ये भी नोट करिएगा, पूछा भी गया है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड कैनिंग था। फिर अठारह सौ अट्ठावन का अधिनियम आता है और गवर्नर जनरल को वायसराय कहा जाता है। इस तरह से भारत का पहला वायसराय कौन बनता है? लॉर्ड कैनिंग बनता है। ठीक है। अनुबंध सिविल सेवा में नियुक्ति के लिए प्रतियोगिता द्वारा नियुक्त की जाने लगी। अखिल भारतीय सेवाएं तथा अर्थव्यवस्था में संबंध मसलों या मामलों पर भारत सचिव भारत परिषद की राय मानने के लिए बाध्य कर दिया गया। भारत राज्य सचिव एक निगम निकाय घोषित कर दिया गया जिस पर इंग्लैंड एवं भारत में दावा किया जा सकता था अथवा जो दावा दायर कर सकता था। ध्यान रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है, खासकर जो विधि पढ़ते हैं उनके लिए राज्य उत्तरदायित्व का सिद्धांत पढ़ा होगा आपने, तो उसकी शुरुआत आप देख सकते हो यहाँ से। भारत परिषद अधिनियम 1861, ये गवर्नर जनरल की यहाँ भी महत्वपूर्ण बातें हैं कुछ नोट करने वाली। गवर्नर जनरल की कार्य, कार्यकारी परिषद का विस्तार करते हुए इसमें कुछ गैर सरकारी सदस्यों को शामिल किया गया। भारतीय प्रतिनिधियों को, अर्थात भारत के जो प्रतिनिधि थे, भारतीय सदस्य थे ये कहिए, कानून निर्माण करने की प्रक्रिया में शामिल किया जाने लगा। इस तरह से प्रश्न पूछा जाता है कि पहली बार सूक्ष्म रूप से ही किस अधिनियम के द्वारा भारतीयों को शासन में वास्तविक प्रतिनिधित्व मिला, तो ये कौन सा अधिनियम था? भारत परिषद अधिनियम 1861। क्यों? क्योंकि इसमें कानून निर्माण करने की प्रक्रिया में शामिल कर लिया गया। इस अधिनियम में पहली बार विभागीय प्रणाली, पोर्टफोलियो सिस्टम की शुरुआत हुई। किसमें? 1861 अधिनियम में। गवर्नर जनरल को पहली बार अध्यादेश, ऑर्डिनेंस निकालने की शक्ति दे दी गई। तो अध्यादेश जो कानून की ही शक्ति रखता है, जो संसद द्वारा कानून पारित होता है, उसी की शक्ति रखने वाले आदेश को अध्यादेश कहते हैं, जो मंत्रिपरिषद की सिफारिश पर राष्ट्रपति यहाँ पर लगाता है जब संसद का कोई भी सदन चल नहीं रहा होता है तब। अनुच्छेद 123 भारतीय संविधान में इसके लिए प्रावधान है, वो हम आगे पढ़ेंगे। तो इसी तरह, कुछ इसी तरह गवर्नर जनरल को पहली बार अध्यादेश निकालने की शक्ति भारत परिषद अधिनियम 1861 के माध्यम से दी गई। विकेंद्रीकरण की प्रक्रिया को शुरू किया गया, अर्थात अभी तक जो केंद्रीय शक्ति आप देखते थे, गवर्नर जनरल संपूर्ण शक्ति था, अब ये जो है विकेंद्रीकरण होने लगा, सत्ता का यहाँ पर बंटवारा शुरू हो गया कई संस्थाओं में, जिसमें बंबई और मद्रास को पुनः विधायी अधिकार दे दिए गए।
भारतीय परिषद अधिनियम अर्थात बंगाल को यहाँ पे कमजोर कर दिया गया, कुल मिला के बात यह था। भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे की बात करें, इसके बाद आया गैर सरकारी सदस्यों को नियुक्त करने के लिए विशुद्ध नामांकन के स्थान पर सिफारिश के आधार पर नामांकन की पद्धति लागू की गई। परिषदों को बजट पर विचार विमर्श करने एवं कार्यपालिका से संबंधित प्रश्न करने का अधिकार दे दिया गया। तो पहला वाला पॉइंट अगर आप पढ़ें ध्यान से तो देखें, यहाँ पे अप्रत्यक्ष प्रणाली, चुनाव प्रणाली की बात हो रही है। तो अगर पूछा जाए कि अप्रत्यक्ष चुनाव प्रणाली की शुरुआत किस अधिनियम में देखने को मिलती है, तो भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे में, यहाँ से ही अप्रत्यक्ष चुनाव प्रणाली की शुरुआत हुई। और इसके इसके द्वारा, इस अधिनियम के द्वारा राजस्व और व्यय या बजट पर बहस करने और जो कार्यकारिणी है उससे प्रश्न पूछने की भी शक्ति दे दी गई। तो प्रश्न करने का अधिकार और बजट पर विचार विमर्श करने का अधिकार, बहस करने का अधिकार इसमें दिया गया। परंतु इस अधिनियम में व्याप्त विसंगतियों के कारण भारतीय राष्ट्रवादियों ने अधिनियम की जमकर आलोचना की और यह माना गया कि स्थानीय निकायों के चुनाव मंडल बनाना एक प्रकार से इनके द्वारा मनोनीत करना ही है। विधानमंडल को बहुत ही सीमित शक्तियां प्राप्त थी, जैसे सदस्य अनुपूरक प्रश्न नहीं पूछ सकते थे, ध्यान रखिएगा यहाँ पे अनुपूरक प्रश्न नहीं पूछ सकते थे, किसी भी प्रश्न का उत्तर देने से मना किया जा सकता था, कुछ वर्गों को कोई प्रतिनिधित्व नहीं दिया गया था जबकि कुछ को बहुत ज़्यादा प्रतिनिधित्व दिया गया था। इस तरह से असमानता यहाँ देखी गई। जैसे मुंबई में दो स्थान यूरोपीय व्यापारियों को दे दिए गए जबकि भारतीय व्यापारियों को एक भी स्थान नहीं दिया गया था। फिर इसके बाद भारत परिषद अधिनियम 1909 आता है। इसे मार्ले मिंटो सुधार भी कहा जाता है। यहाँ पर लॉर्ड मार्ले जो थे इंग्लैंड में भारत के राज्य सचिव थे और लॉर्ड मिंटो भारत के तत्कालीन वायसराय थे। तो एक बात बताऊं मैं आपको, ये अधिनियम इसलिए भी महत्वपूर्ण है, यहीं से फूट डालो राज करो की जो नीति थी वो अधिनियम के रूप में सामने आती है। सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व यहीं से शुरू होता है। यही वो अधिनियम था जो सबसे कम समय के लिए प्रभाव में रहा, 1909, उसके बाद फिर 1919 आ जाता है। तो इस तरह से आप देखेंगे कि सबसे कम समय के लिए अगर कोई चलने वाला अधिनियम था, ब्रिटिश जो सुधार में अधिनियम आए, वो भारत शासन अधिनियम 1909 ही था। तत्कालीन भारत सचिव लॉर्ड मार्ले वायसराय मिंटो के नाम पर प्रतिनिधिक और लोकप्रियता के क्षेत्र में सुधार के लिए उसको समावेश करते हुए 1909 के भारत परिषद अधिनियम को लाया गया। इन सुधारों के पीछे दो घटनाएं प्रमुख थी। पहली, अक्टूबर 1906 में आगा खान के नेतृत्व में एक मुस्लिम प्रतिनिधिमंडल लॉर्ड मिंटो से मिला और मांग की कि मुसलमानों को पृथक निर्वाचन, ये प्रथम नहीं, पृथक निर्वाचक प्रणाली की सुविधा मिले।
द्वितीय मांग थी कि पृथक पृथक निर्वाचन प्रणाली मतलब मुसलमानों को केवल मुसलमान ही चुने, समझ रहे हैं ना इस चीज को। तो पृथक निर्वाचन प्रणाली की उन्होंने मांग की, अर्थात मुसलमानों के लिए पृथक स्थान तय किए जाएं, उसमें केवल वोट देने वाले, लड़ने वाले मुसलमान ही हों। दूसरी मांग थी कि मुसलमानों को उनकी जनसंख्या के अनुपात में प्रतिनिधित्व मिले। इसी परिप्रेक्ष्य में भारत परिषद अधिनियम 1909 के प्रावधान बनाए गए। तो यहाँ पे अंग्रेज फूले न समाये, उनको कहा कि हमें तो बिन मांगे मुराद मिल गई। 1905 में बंगाल विभाजन में जो हम नहीं कर पाए उन्नीस सौ वो इनकी डिमांड ने कर दिया। अब हम यही काम इसी को आगे बढ़ाएंगे, फूट डालेंगे और राज करेंगे। इसी परिप्रेक्ष्य में भारत परिषद अधिनियम 1909 के प्रावधान बनाए गए थे। इस अधिनियम द्वारा मुस्लिम समुदाय के लिए पृथक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था की गई। प्रांतीय विधान परिषदों के आकार में वृद्धि करते हुए उसमें कुछ निर्वाचित गैर सरकारी सदस्यों को भी शामिल किया गया। निर्वाचित गैर सरकारी सदस्यों के शामिल होने से प्रांतीय विधानमंडलों में शासकीय बहुमत समाप्त हो गया, परंतु केंद्रीय विधान परिषद में शासकीय शासन के लोगों के बहुमत बने रहे। कुछ विनिर्दिष्ट विषयों को छोड़कर विधान परिषद को यह अधिकार दे दिया गया कि वह बजट या लोकहित के मुद्दों पर प्रस्ताव पारित कर प्रशासन पर प्रभाव डाल सकें। एक बात ध्यान दीजिएगा, इसके पहले वाले अधिनियम ने आपने देखा कि अनुपूरक प्रश्न नहीं पूछा जा सकता था, मत नहीं दिया जा सकता था, लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पे अधिकारों को बढ़ाया गया। यहाँ पे केंद्रीय और प्रांतीय विधान परिषद दोनों में बजट पर वाद विवाद करने, लोकहित के विषयों पर प्रस्ताव पेश करने, किसी प्रश्न का पूरक प्रश्न पूछने और यहां तक कि मत देने का भी अधिकार मिल गया था। ध्यान रखिएगा, एसपी सिन्हा, इनका नाम पूछ सकता है कभी भी, सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा, लिख लीजिए ना हो, ये वायसराय की कार्यपालिका परिषद के प्रथम भारतीय सदस्य बने इसी अधिनियम के बाद, इसी अधिनियम के माध्यम से। इन्हें <clears throat> विधि सदस्य बनाया गया था। इस सद, इस कार्यपालिका परिषद में जो विधि सदस्य का स्थान था वो एसपी सिन्हा को, सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा को दिया गया था। इसके बाद भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस, जिसको मांटेंग्यू चेम्सफोर्ड सुधार भी कहते हैं। मांटेंग्यू जो भारत सचिव थे और चेम्सफोर्ड जो कि तत्कालीन वायसराय थे, तो इसी इन्हीं के नाम से मांटेंग्यू चेम्सफोर्ड सुधार कहा जाता है इसे। इस अधिनियम के अंतर्गत प्रांतों में द्वैध शासन की व्यवस्था की गई।
जिसके तहत प्रांतीय विषयों को, अच्छा प्रांतों में द्वैत शासन की व्यवस्था किसमें की गई? भारत शासन अधिनियम में। प्रांतों में द्वैत शासन की व्यवस्था कहाँ खत्म की गई? इसके ठीक बाद जो अधिनियम आता है 1935 वाले अधिनियम में, उसमें क्या किया जाता है, वहां पर प्रांतों में खत्म करके केंद्र में द्वैत शासन ला दिया जाता है। इस द्वैत शासन का मतलब क्या रहता है? इसमें प्रांतीय विषयों को आरक्षित एवं हस्तांतरित दो वर्गों में विभाजित कर दिया गया। प्रांतीय विधान परिषदों में निर्वाचित सदस्यों की संख्या 70% तक कर दी गई थी। उत्तरदायी सरकार की नींव हस्तांतरित विषयों के संकीर्ण क्षेत्र में डाली गई। जो हस्तांतरित विषय थे उसमें शिक्षा, पुस्तकालय, संग्रहालय, मनोरंजन पर नियंत्रण, तौल माप, चिकित्सा सहायता, लोक निर्माण विभाग, आबकारी, ठीक, उद्योग, धार्मिक और जो अन्य प्रकार के दान थे, इन सबको रखा गया। जो छोटे-छोटे विषय थे इनको दिया गया उत्तरदायी, जो चुनी हुई सरकार थी उसको। लेकिन जो गवर्नर थे प्रांतीय और उनकी कार्यकारी परिषद द्वारा आरक्षित विषयों का प्रशासन होता था, जिसमें मुख्य विषय थे, सारे अच्छे विषय जो हैं इनको दिए गए थे। वित्त, भूमि, अकाल सहायता, न्याय, पुलिस, पेंशन, आपराधिक जनजातियां, सिंचाई, जलमार्ग, खान कारखाना, बिजली, गैस, श्रमिक कल्याण, मोटर गाड़ियां, छोटे बंदरगाह, औद्योगिक विवाद, ये सभी इनके हाथ में दिए गए थे आरक्षित विषय। अर्थात इसमें इनको कोई उत्तरदायित्व तो नहीं था, इनका कोई जवाब कहीं नहीं देना था, कोई भी निर्णय ले सकते थे। तो इस तरह से नाम मात्र का यहाँ पे शासन दिया गया था उत्तरदायी सरकार के हाथ में, जबकि वास्तविक जो शक्ति थी वो अभी भी जो प्रांतीय गवर्नर थे उनके हाथों में थी। प्रशासन के समस्त विषयों को केंद्रीय और प्रांतीय विषयों में विभाजित किया गया। स्थूल रूप से राष्ट्रीय महत्व के विषयों को केंद्रीय एवं प्रांतीय महत्व के विषयों को प्रांतीय विषय के तहत रखा गया। तो यहाँ पे जो सूची प्रणाली थी, जो संघीय सिस्टम है जो दिखाई पड़ता है, फेडरल सिस्टम, यहाँ पे थोड़ा सा दिखाई पड़ता है। यहाँ पे केंद्रीय प्रांतीय सरकारों के जो विषय थे उनको अलग कर दिया गया था। प्रांतों का राजस्व केंद्रीय राजस्व अलग कर दिया गया। केंद्रीय विधान परिषद को द्विसदनीय बनाया गया। पहली बार जो वर्तमान में स्वरूप देखते हैं संसद का, लोकसभा राज्यसभा, ये केंद्रीय विधान परिषद को इसी तरीके से निचला और उच्च, उच्च सदन और निम्न सदन में यहाँ पर बांटा गया राज्य परिषद। उच्चतर सदन को राज्य परिषद कहा गया, जिसका गठन सात सदस्यों से हुआ था। राज्य परिषद के साठ सदस्यों में चौंतीस निर्वाचित थे। जिस निचले सदन जिसका नाम विधानसभा था, इसमें 144 सदस्य थे, जिसमें 104 सदस्य निर्वाचित थे। दोनों सदनों की केंद्र की बात हो रही है, विधानसभा की, केंद्रीय विधानसभा की परिषद की।
दोनों सदनों की शक्तियाँ तो समान थी, लेकिन एक मामले में अंतर था। बजट पर मतदान करने का अधिकार केवल निचले सदन को ही था। जैसे आज बजट पर मत पेश करने का अधिकार जो है केवल लोकसभा में है, इसी तरह तब भी बजट पर मतदान करने का अधिकार निचले सदन को ही था। आज निचला सदन क्या है? लोकसभा। उच्च सदन क्या है? राज्यसभा है। गवर्नर जनरल को भारतीय विधानमंडल द्वारा पारित किसी विधेयक पर वीटो करने पूछा भी है अथवा सम्राट के विचारार्थ प्रेषित करने का अधिकार दिया गया। गवर्नर जनरल को भी अधिकार दिया गया कि विधानमंडल द्वारा नामंजूर किए गए किसी विधेयक या अनुदान को प्रमाणित कर दे और गवर्नर जनरल आपात की दशा में अध्यादेश भी जारी कर सकता था। तो इस तरह से देखा जाए तो वास्तविक शक्ति जो है वो सरकार के होते हुए भी, उत्तरदायी सरकार के होते हुए भी वास्तविक शक्ति नियंत्रण जो था गवर्नर जनरल के हाथ में अभी भी बना हुआ था। एक प्रकार से ये ब्रिटिश संसद ने अपने हाथ में पूरी तरह से लिया हुआ था। यहाँ सिर्फ एक कठपुतली शासन चल रहा था दिखाने के लिए। यहाँ से कुछ फैक्ट्स हैं, आप लिख सकते हैं, चाहे तो लिख लीजिए, मैं कहूँगा बहुत महत्वपूर्ण है। जैसे कि पूछता है कि प्रांतों में द्वैध शासन के जनक किसा किसे, प्रांतों में द्वैध शासन का जनक किसे माना जाता है, अर्थात ये विचार दिया किसने था, तो उनका नाम था लियोनस कार्टियस। लियोनस कार्टियस। इसी अधिनियम के द्वारा, अधिनियम 1919 के द्वारा भारत सचिव जो होता था उसको अधिकार दिया गया कि वह भारत में महालेखा परीक्षक की नियुक्ति कर सकता है। पूछा गया है प्रश्न, इसलिए बता रहे हैं। इसी अधिनियम में भारत में एक लोक सेवा आयोग के गठन का प्रावधान किया गया था। इसी अधिनियम के आधार पर 1926 में ली कमीशन, ली आयोग, अर्थात 1923-24 में ली आयोग का गठन हुआ, इसी के आधार पे उसने सिफारिश की। उसकी सिफारिशों के आधार पर 1926 में सिविल सेवकों को भर्ती करने के लिए केंद्रीय लोक सेवा आयोग का गठन किया गया। 1909 में जो सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व शुरू हुआ, यहाँ पे उसको आगे बढ़ाया अंग्रेजों ने। मुसलमानों तक जो सीमित था उसको बढ़ाकर सिखों, भारत में रहने वाले ईसाइयों, आंग्ल भारतीयों और यूरोपियों के लिए भी पृथक निर्वाचन के सिद्धांत को विस्तारित कर दिया। पहली बार इसी अधिनियम में केंद्रीय बजट को राज्यों के बजट से अलग कर दिया गया। इसी के अंतर्गत एक वैधानिक आयोग का गठन किया गया, उसका प्रावधान किया गया, जिसका कार्य 10 वर्ष बाद जाँच करने के बाद अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करना था।
वो दस वर्ष बाद कब आया, वो आपने सुना होगा साइमन कमीशन के बारे में। साइमन कमीशन इसी पर दस वर्ष बाद वही वैधानिक आयोग का गठन, साइमन कमीशन वही वैधानिक आयोग था जिसका कि भारतीयों ने बहुत विरोध किया था क्योंकि उसमें एक भी भारतीय सदस्य नहीं था। ये सब बातें हम जब आधुनिक भारत का इतिहास पढ़ेंगे देखेंगे। एक बात और ध्यान रखिएगा, भारत में पहली बार महिलाओं को मत देने का अधिकार किस अधिनियम पूछा भी गया था पीसीएस में आपके। महिलाओं को पहली बार वोट देने का, मत देने का अधिकार सीमित रूप में ही सही लेकिन मिला, वो इसी मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार भारत शासन अधिनियम के द्वारा ही मिला। एक प्रश्न आया था बहुत पहले ssc में, आजकल ssc को भी UPPSC नहीं छोड़ रहा है, तो याद रखिएगा मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था पूछा था, तो लॉयड जॉर्ज। क्या नाम था? लॉयड जॉर्ज उस समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री था। अब आते हैं भारत शासन अधिनियम 1935 में। आ, आज यहीं तक करते हैं, कल यहाँ से फिर शुरू करेंगे। आप लोग फीडबैक देते रहिएगा, कोई अगर डाउट होगा आप लोगों को, कोई कहीं कंफ्यूजन होगी फैक्ट में, तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछिएगा। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।